हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आईस्मार्ट टैक में तो फ्रेंट आज हम बात करेंगे कि एक लैन प्रिंटर को हम किस तरीके से जो है अपने सिस्टम में एड़ कर सकते हैं जाहे वो फिर विंड़ो एट हो विंड़ो सेवन हो या विंड़ो ट कर दें जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो आईए फ्रेंट सुरू करते हैं आज की वीडियो तो फ्रेंट सबसे पहले आपको क्या करना है कि कंट्रोल पैनल खोल लेना है कंट्रोल पैनल में आपको डिवाइस एंड प्रिंटर पे क्ल करना है यहां पर क्लिक करने के बाद आपको जो है एड़ ए प्रिंटर योजिंग टीसीपी आईपी एड्रेस और होस्त नेम पर क्लिक करना है और नेक्स्ट कर देना है यहां से आपको ड्रॉप डाउन में जो है टीसीपी आईपी सेलेक्ट करना है और यहां पर आपको जो है अपना IP address डालना है, जो कि आपके printer का है, और इसे आप यहाँ पर tick कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे कोई problem नहीं है, उसके बाद आपको next कर देना है, next करने के बाद आपको have a disk, यह जो option आ रहा है, इस पर click करना है, और तो उसके बाद आपको browse पर click करना है, browse पर click करके आपको अपना वो driver ले लेना है, जो भी printer आपने install करना है, तो हमारे case में जो है, यहाँ पर है driver के अंदर, यहाँ से हमें driver लेने ना है, अगर आपका operating system 64 में है, तो यहाँ ड्राइवर लेना है, यान कि अगर 32 में है, तो यह driver, तो हमारा 64 में है, तो यहाँ से हमें ड्राइवर लेके okay कर देना है और next कर देना है तो यह यहां पर दो हमें option दे रहा है use the driver that is currently installed क्योंकि हमारे पास यह system पहले से यह driver installed है इसलिए दिखा रहा है और हम चाहे तो से replace भी कर सकते हैं तो हम current वाला ही ले ले लेते हैं यहां से replace कर देते हैं next और इसके बाद जो है आपका printer जो है install हो जाएगा और यहां से आप finish कर सकते हैं तो यह देखिए आपका यहां पर प्रिंटर इंस्ट्रॉल होके आ गया है तो इस तरीके से आप जो है विंड़ो सेवन विंड़ो एट या विंड़ो टैन किसी में भी जो है अपना लैन प्रिंटर जो है install कर सकते हैं आई पी के थ्रू तो यह थी हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और अगर वीडियो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो मैं आप से मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहन